नमस्कार बच्चों, पिछली वीडियो में हमने पाठ दो असल धन कहानी को समझा था और उस कहानी से संबंधित कुछ अभ्यास के प्रश्न भी किए थे। आज हम इस वीडियो में उसी कहानी से संबंधित भाषा की बात के कुछ प्रश्न करेंगे जो कि व्याकरण से संबंधित है। तो आइए बच्चों, शुरू करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, पाठ में से दो दो व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक संज्ञा शब्द छांट कर लिखिए। यहाँ पे ये कॉलम दिया गया है व्यक्तिवाचक संज्ञा, यहाँ पर हम व्यक्तिवाचक संज्ञा लिखेंगे। जातिवाचक संज्ञा इस कॉलम में जातिवाचक संज्ञा और इस कॉलम में हम भाववाचक संज्ञा लिखेंगे। तो इस प्रश्न को पढ़ने पढ़ने से पहले, करने से पहले हम जानेंगे कि संज्ञा किसे कहते हैं और उसके भेदों के विषय में भी पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों जान लेते हैं। संज्ञा किसी भी वस्तु, व्यक्ति, गुण, भाव, स्थिति का परिचय कराने वाले शब्द को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा का दूसरा पर्याय है नाम। अतः किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थिति या गुण के नाम को संज्ञा कहते हैं। उदाहरण है इसके, जैसे मनुष्य, रमेश, पुस्तक, कलम, हवा, प्रेम आदि। देखिए बच्चों, संज्ञा का संज्ञा का जो दूसरा पर्याय है वह है नाम। संसार में कितनी ही वस्तुएं हैं, यदि उनका कोई नाम ना हो तो हम उन्हें कैसे पहचानेंगे? जैसे सेब, सेब का एक नाम है। यदि उसको उसका कोई नाम ना होता तो हमें कैसे पता चलता कि यह सेब है। ठीक है, उसी प्रकार हर देश का भी अपना अपना एक नाम है, हर व्यक्ति का भी अपना अपना एक नाम है, तो इसे ही हम संज्ञा कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो आगे हम संज्ञा के भेदों के विषय में पढ़ते हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद हैं। नंबर एक व्यक्तिवाचक संज्ञा, नंबर दो जातिवाचक संज्ञा, नंबर तीन भाववाचक संज्ञा। तो पहले हम व्यक्तिवाचक संज्ञा के विषय में पढ़ते हैं। जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति, विशेष वस्तु, विशेष स्थान या विशेष प्राणी के नाम का बोध कराते हैं उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे इसके कुछ उदाहरण दिए गए हैं नीचे, जैसे जवाहरलाल नेहरू सीता, ये किसके नाम है? ये व्यक्तियों के नाम है। ऐरावत एक हाथी का नाम है, कपिला गाय का नाम है, और ये हाथी और गाय जो क्या है वो प्राणियों के नाम है। ऐरावत और कपिला प्राणियों के नाम है। दिल्ली, अमेरिका, भारत, ये स्थानों के नाम हैं। कावेरी, रामायण, नीलगिरी, ये वस्तुओं के नाम हैं। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा उसे ही कहते हैं जैसे किसी भी विशेष वस्तु जो केवल उसी वस्तु की ओर इशारा करे, किसी विशेष स्थान, जैसे हम अगर दिल्ली बोलते हैं तो हमारा ध्यान दिल्ली की ओर जाएगा, दिल्ली। और किसी एक विशेष प्राणी के नाम का बोध कराते हैं, मान लीजिए जैसे आपकी कक्षा में बहुत सारे बच्चे होते हैं और सभी बच्चों का अपना अपना एक नाम है। तो अगर किसी अध्यापक को किसी एक बच्चे को बुलाना हो तो वह उसका नाम लेकर बुलाएगा, ठीक है, तभी पता चलेगा कि अध्यापक जो है किस बच्चे को बुलाना चाह रहा है, तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। संज्ञा का हमारा अगला भेद है जातिवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी जाति का बोध करवाए, अर्थात जो शब्द किसी प्राणी, पदार्थ या समुदाय की पूरी जाति का बोध कराते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मनुष्य, नारी, फल, नदी, देश, प्रांत आदि। तो जातिवाचक संज्ञा को समझते हैं। जैसे यहाँ उदाहरण दिए गए हैं, मनुष्य, नारी, फल। हम फल को ले लेते हैं, ठीक है। फल में, फल के अंतर्गत सभी फल आ जाते हैं, फल की पूरी जाति आ जाती है। अब फलों में तो कई तरह के फल होते हैं, सेब होता है, केला होता है, अमरूद होता है, अनार होता है। लेकिन जो हमें उस फल की पूरी जाति का बोध कराए उसे हम क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा। अब नदियां भी कई हैं हमारे देश में, संसार में कई नदियां हैं, सबका अपना अपना एक नाम है। जैसे कावेरी, गंगा, गंगा एक नदी का नाम है। तो गंगा क्या है? वह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। और यदि हम केवल नदी बोलते हैं तो वो कौन सी संज्ञा है? जातिवाचक संज्ञा है। ठीक है बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं। भाववाचक संज्ञा। संज्ञा का तीसरा भेद भाववाचक संज्ञा। किसी गुण, दशा, स्वभाव, कार्य, भाव या स्वभाव का बोध कराने वाले शब्दों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण देख लेते हैं इसके। गुण दोष, भाववाचक संज्ञा में गुण और दोष भी आ जाते हैं। वो क्या हो सकते हैं? सुंदरता हो सकती है, चतुरता हो सकती है, कुरूपता हो सकती है। सुंदरता और चतुरता तो उसका गुण हो गया और दोष क्या हो गया? कुरूपता। दशा कि किस अवस्था में है, बुढ़ापे की अवस्था में है, यौवन की अवस्था में है या प्यास की अवस्था में है। भाव, आशा का भाव, स्वार्थ का भाव, क्रोध का भाव या शांति का भाव। कार्य, सहायता का, प्रशंसा, सलाह आदि। तो भाववाचक संज्ञा को जान लेते हैं कि जिस, जिससे हमें किसी गुण का, किसी व्यक्ति के गुण का, उसकी दशा का, स्वभाव का, कार्य का, भाव या स्वभाव का बोध होता है और कराने वाले जो भी शब्द होते हैं उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भाववाचक संज्ञा में किसी भी व्यक्ति के गुण को, उसकी दशा को, अवस्था को केवल हम महसूस कर सकते हैं, देख नहीं सकते। और जिस, जिसे हम देख नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं, वह भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आती है। जैसे अब किसी की दशा बुढ़ापे की दशा में है, यौवन की दशा में है, अवस्था में है, तो उसे हम केवल महसूस कर सकते हैं, उसे देख नहीं सकते। अब कोई कितना क्रोधित है, कितना शांत है, उसे भी हम केवल महसूस कर सकते हैं, देख नहीं सकते। तो जिस, जिसे हम केवल महसूस कर सकते हैं वह भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। आगे बढ़ते हैं। तो हमने जाना और समझा कि संज्ञा किसे कहते हैं और उसके भेदों के विषय में भी जाना कि उसके तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक संज्ञा। हमने इसके तीनों भेदों को पढ़ा और समझा। तो अब इसी से संबंधित ये प्रश्न कर लेते हैं। तो हमारा प्रश्न था, पाठ में से दो दो व्यक्तिवाचक व्यक्तिवाचक वाचक, जातिवाचक और भाववाचक संज्ञा शब्द छांट कर लिखिए। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में हम दारा का नाम लिख सकते हैं, जो कि कहानी का मुख्य पात्र था, और ईरान, जो देश का नाम है, ठीक है। जातिवाचक संज्ञा में हम चरवाहा, इससे हमें चरवाहों की पूरी संपूर्ण जाति का बोध हो रहा है, चरवाहों की पूरी संपूर्ण जाति का बोध हो रहा है। कर्मचारी, इसमें भी जितने भी कर्मचारी हैं वे सभी आ जाते हैं, ठीक है। किसी एक कर्मचारी की बात नहीं हो रही है, सभी कर्मचारियों की यहाँ पर बात हो रही है। जातिवाचक संज्ञा में हम शासक भी लिख सकते हैं और दरबारी भी लिख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर किसी एक शासक या एक दरबारी की बात नहीं हो रही है, संपूर्ण कर्मचारियों की, संपूर्ण दरबारियों की बात हो रही है। भाववाचक संज्ञा, इसके अंतर्गत हम क्रोध और बुद्धिमानी लिख सकते हैं, क्योंकि क्रोध और बुद्धिमानी दोनों को हम केवल महसूस कर सकते हैं। अब हम ये तो नहीं देख सकते कि किसी व्यक्ति के अंदर बुद्धिमानी कितनी है या क्रोध कितना है, उसे तो हम केवल महसूस कर सकते हैं। तो इसलिए क्रोध और बुद्धिमानी भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएँगे। अग, अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, मुहावरों के प्रयोग से भाषा आकर्षक बनती है। इनका अक्षरशः अर्थ नहीं बल्कि लाक्षणिक अर्थ लिया जाता है। पाठ में अनेक मुहावरे आए हैं, जैसे फूलाना समाना, जिसका अर्थ है बहुत खुश होना। अब आप दिए गए मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो हमारे पास ये मुहावरा दिया गया है कान भरना, तो हमने इसका वाक्य में प्रयोग करना है। दरबारी दारा के खिलाफ शाह के कान भरने लगे। अब हमारा अगला मुहावरा है दंग रह जाना। दारा की बुद्धिमत्ता देखकर सब दरबारी दंग रह गए। हमारा अगला मुहावरा है आँखों में चमक आना। दारा ने जैसे ही अपना बक्सा खोला, सबकी आँखों में चमक आ गई। तो हमारा अगला प्रश्न है, पाठ में कई विशेषण शब्द आए हैं, आप बताइए कि वे किसकी विशेषताएँ बता रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ विशेषण शब्द दिए गए हैं और यहाँ पर किसकी विशेषता बता रहे हैं, हमें यह लिखना है। तो हम विशेषण किसे कहते हैं, यह हम अपनी पिछली वीडियो जब हमने हम पंछी उन्मुक्त गगन के कविता की थी उसमें कर चुके हैं। यदि किसी बच्चे ने नहीं देखी है तो वह पहले वो वीडियो देखे, उसमें बताया गया है कि विशेषण शब्द किसे कहते हैं।
तो आइए देखते हैं विशेषण शब्द। गरीब। गरीब किसकी विशेषता बता रहा है? चरवाहा की। चरवाहा की विशेषता क्या है कि वह गरीब है। रूखी सूखी। रोटी की। रोटी की विशेषता क्या है कि रोटी कैसी है? रूखी सूखी। अगला है हमारा भ्रष्ट। भ्रष्ट का कर्मचारी। भ्रष्ट कर्मचारी। कर्मचारी की विशेषता क्या है कि वह भ्रष्ट है। बुद्धिमान, समझदार, ईमानदार, ये सब किसकी विशेषताएं हैं? शासक की। कि शासक की विशेषता क्या है कि वह बुद्धिमान है, समझदार है और ईमानदार है। जटिल। जटिल समस्याएं। समस्याएं कैसी हैं? जटिल। तो समस्याओं की विशेषता क्या है कि वे जटिल हैं। तो बच्चों, हमने इस वीडियो में असल धन कहानी के व्याकरण से संबंधित और या भाषा की बात से संबंधित प्रश्न किए। आशा करती हूँ आपको ये अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ। तो तब तक के लिए नमस्कार।